नमस्कार मेरे प्यारे विध्यारतियों, मैं प्रवीन बंसल, आज करने जा रहे हैं हम लेखा शास्त्र कक्षा ग्यारवी, अध्याय चार, लेन देनों का अभिलेकन, और यह है इसका भाग दो पिछले भाग में हमने जाना कि खाते मुख्यता पांच तरह के होते हैं, परिसंपत्या, व्याय, आय, पूंजी और देताएं, परिसंपत्या और खर्चे, यह दोनों ऐसे खाते हैं जो डेबिट साइड से बढ़ते हैं, डेबिट मतलब नाम से बढ़ते हैं, और घटते क्रे देताएं, पूंजी और लाब, यह ऐसे खाते हैं जो क्रेडिट साइड से बढ़ते हैं और डेबिट से घटते हैं, इन पांचों खातों को हमने रोज नामचे में लिखने की प्रक्रिया सीखी, जैसे कभी रोकड मतलब कैश का आना हुआ, तो कैश अकाउंट को डेबिट क किया गया, देखिए, रोकड एक परिसंपत्ति है, और परिसंपत्ति को बढ़ना नाम से है, एसेट को बढ़ना नाम से है, कैश को बढ़ना नाम से है, इसलिए कैश अकाउंट को डेबिट किया गया, और अगर वह कैश, अगर वह रोकड राम से प्राप्त हुआ है, तो र लेजर में भेजा, मतलब बही खाते में प्रिविश्टी कराई और इस प्रक्रिया को हमने कहा खतोने, पोस्टिंग अब इसके बाद सवाल यह उठता है कि हर विवस्थाए में पैसो का लेन देन, समान को खरीदना, समान को बेचना शायद रोज ही होता हो, और कई बार होता हो तो क्या हम कुछ ऐसा करने जा रहे हैं कि जब जब पैसा आये या जाये पहले उसको रोज नामचे में लिखें, उसके बाद उसको खातों में खतोनी करी जाएं शायद एक बड़े व्यपार में या किसी छोटे व्यपार में कहें कैश का आना जाना कई बार होता है माल का क्रे विक्रे उससे भी जादा बार होता है तो इस अभिलेखन की प्रक्रिया को सरल बनाने के लिए हमने अब एक दूसरा तरीका सीखना है जिसमें हम अलग-अलग किताबे बनाएंगे जैसे रोकड से जुड़ी हुई चीजों के लिए एक रोकड बही होगी क्रे से जुड़ी हुई चीजों के लिए एक क्रेप उस्तक, सेल से जुड़ी हुई चीजों के लिए एक विक्रेप उस्तक, इतियादी कहने का मतलब यह हुआ कि जब भी हमें कैश से जुड़ी हुई कोई भी प्रिविष्टी दिखाई देगी हम उसे सीधा रोकड बही में भेज देगे इसी तरह क्रे हुआ तो वह क्रे पुस्तक में चला जाएगा विक्रे हुआ तो वह विक्रे पुस्तक में चला जाएगा तो आईए सीखते हैं सबसे पहली पुस्तक जो हम सीखने जा रहे हैं वह है रोकड भाई जिसको हम cashbook भी कहते हैं इस बही के अंदर हम वह सभी प्रविष्टिया करेंगे जिनका आधार कैश है अगर पैसा आया तो रोकड बही में आएगा अगर पैसा गया तो भी रोकड बही में आएगा और अगर कोई ऐसी प्रविष्टी है जिसमें ना तो कैश का आना हुआ है ना जाना हुआ है तो वह प्रिविष्टी इस बही के अंदर नहीं लिखी जाएगी तो चलिए इसको एक उधारण के रूप में शुरू करते हैं वैसे रोकडवही दो तरीके की होती है एक स्तंभिये और दो स्तंभिये पहले हम एक स्तंभिये रोकडवही के बारे में जानेंगे जैसे कि आप उधारण दे सकते हैं कि एक नवंबर दो हजार पांच 30,000 रुपे का रोकडशेश है हमें पिछले सत्र से यह जानकारी पहले ही प्राप्थ हो चुकी है कि हम किस तरह से खाता बनाते हैं और रोकडवही भी वह खाता ही है और कुछ नहीं जैसे कि आप देख सकते हैं रोकडवही के अंदर पहला स्तम तिथी फिर विवरण फिर प्रिष्ट संख्या और राशी को डेबिट सैड में लिखा गया और इसी तरीके से तिथी विवरण प्रिष्ट संख्या राशी क्रेडिट सैड पे मतलब जमा तो चलिए प्रश्णी की शुरुवात करते हैं एक नवंबर 2005 तीस हजार रुपे शेश अर्थात यह परिसंपत्ती में आपके पास पहले से ही है सभी परिसंपत्तियों की शुरुवात डेबिट साइड से की जाती है तो रोकड भही की शुरुवात एक नवंबर को तीस हजार रुपे से डेबिट साइड से की गई अब आपका सोचने का तरीका सिरफ यही रहेगा अगर पैसा आया अगर नगद आया तो वह डेबिट साइड पे लिख दिया जाएगा अर्थात नाम और अगर पैसा गया तो वह क्रेडिट साइड पे लिख दिया जाएगा अर्थात जमा और रोकड भही इससे जादा गुर्मीत द्वारा प्राप्त नगद बारह हजार अब आपको यह ध्यान देना है कि पैसा आया या गया नगद आया या गया गुर्मीत द्वारा प्राप्त किया गया बारह हजार रुपया पैसा आया नगद आया और अगर नगद आया तो वह रोकडबही की नाम वाले जग लिख दिया जाएगा 12,000 जी हाँ यह इतना ही सरल है आगे बढ़ते हैं 8 नवंबर पीमा की वार्शिक किष्ट का भुकतान नगत गया नगत में कटौती अर्थात क्रेडिट साइड जमा 6,000 आगे बढ़ते हैं 13 नवंबर फर्नीचर का क्रेड देखिए फर्नीचर को खरीदना अर्थात कैश का जाना कैश में कटौती नगद में कटौती 13 नवंबर फर्नीचर 13,800 रुपे 16 नवंबर माल का नगद विक्रे माल को बेचा गया और नगद की प्राप्ती हुई 16 नगद की प्राप्ती अर्थात पैसे का अना मतलब डेबिट साइड 28,000 और विवर्न में आप हमेशा ही दूसरा नाम अरजित करते हैं मैं फिर से दोहराना चाहूंगा विवर्न में आप दूसरा नाम अरजित किया करते हैं अगर विक्रे है तो विक्रे राम, शाम, गुर्मीत, इतियादी उसके बाद है 17 नवंबर मुदित से माल नगत खरीदा, मुदित से अगर माल नगत खरीदा गया तो नगत का भुक्तान किया गया होगा और आपके रोकड में कटौती हुई होगी तो जब-जब कटौती हुई है तो हमने पहले ही सीखा वह क्रेडिट साइड से कम होगा और डेबिट साइड से बढ़ेगा मुदित से समान खरीदने में आपके रोकड में कटौती आती है और आपने समान खरीदा 17,400 का और इसलिए आपने इसको जमा के स्थम्ब के नीचे लिख दिया आगे बढ़ते हैं 20 नवंबर को आपने स्टेशनरी का क्रे किया स्टेशनरी को खरीदना वेतन का भुक्तान करना इसी तरीके का कोई भी खर्चा हो आपके नगत का भुक्तान तो हुआ अर्थाथ नगत में कटौती तो हुई अब यह स्टेशनरी के रूप में 1100 रुपे जमा स्थम्ब के नीचे लिख दिया जाएंगे जमा राशी के नीचे अर्थाथ कैश में कटौती जब मैं जमा शब्द का इस्तमाल करता हूं तो मेरा मतलब क्रेडिट साइड से हैं और जब मैं बही खाता की बात करूं रोकड में कटौती क्रेडिट साइड से ही आती है रुकमणी को रोकड़ पूर्ण भुकतान और थाथ रुकमणी नामक किसी शक्स को आप 12500 रुपे का भुकतान करते हैं तो वह 12500 क्रेडिट साइड में लिख दिया जाएंगे 27 नवंबर कमल को नगद माल बेचा देखिए जब आप नगद माल खरीद या बेच रहे हैं तो आपको इस बात से कोई फरक नहीं पड़ता कि व्यक्ति का नाम क्या है क्यूंकि समान के पैसे लिए या दिए जा चुके हैं जब आपने कमल को नगद माल बेचा तो नगद आपके पास आ चुका है आप नगद ले चुके हैं आपके नगद में बढ़ोतरी हो चुकी है और जैसे कि हम सीख चुके हैं बढ़ोतरी डेबिट साइड पे ही लिखी जाएगी जब हम रोकडवही के बारे में बात करते हैं आपने समान बेचा, आपको 18,200 रुपे की प्राप्ती हुई और वह debit side पे लिख दिया गया, तो चलिए आगे बढ़ते हैं, मासिक किराय का भुक्तान किया, किराया अर्थात खर्चा, व्याय, खर्चा करने पे नगद का भुक्तान किया गया होगा, किराय के नाम से भुक्ता किया गया होगा, नगद में कटोती आई है, और जब नगद में कटोती आई है, तो नियम के अनुसार वह credit side में लिख दिया जाएगा, 2500 रुपे, आगे 30 नवंबर को आपने वेतन का भुक्तान किया, 35 रुपे, यह 35 रुपे भी आपके वेतन में कटोती करते हैं, और credit side में लिख दिये जाते हैं, आखरी में, बैंक में नगद जमा करवाए, अब देखिए, बैंक में नगद जमा कराने का मतलब, नगद का तो कम होना है ही, बैंक में भढ़ना एक अलग बात है, अभी हम एक स्थम्बिये, रोकड बही को बना रहे हैं, जिसमें सिरफ और सिरफ कैश को बैंक में जमा कराना कैश में तो कटोती करा ही देगा और हमारी नजर सिरफ और सिरफ कैश पर ही है और कहीं नहीं बैंक में पैसे जमा कराना एक स्थंबिये रोकड बही में नगद में कटोती कराएगा ही कराएगा और आप यहां सिरफ और सिरफ रोकड के बारे में सो जब आपने बैंक में 8000 रुपे जमा कराए तो आपका भुकतान हुआ और आपने इसको जमा राशीस धंब के नीचे लिखा और इस तरीके से सभी एंट्री रोकडबही में रस्तुत की जा चुकी है अब आखिर में इस रोकडबही को बंद कैसे करना है आईए सीखें रोकडबही मतलब कैश रोकडब एक परिसंपत्ति है परिसंपत्ति सदा डेबिट साइड मतलब नाम से बढ़ती है और घटती जमा से है घटती क्रेडिट से है आप इस बात का हमेशा ध्यान रखेगा आपके पास कैश जितना आएगा आप उतना ही दे सकते हैं या उससे कम उससे जादा तो आप जहाकर भी नहीं दे सकते तो हमेशा रोकड बही में नाम मतलब डेबिट साइड सदा बड़ी होगी और आपको करना यू है कि डेबिट साइड वाला योग दोनों ही साइड पे लिखना है जिस प्रकार यहां 88,200 रुपे का योग नाम साइड से मिला डेबिट साइड से मिला यही 88,200 आप दोनों स्थम्भों में दोनों राशी स्थम्भों में लिख देते हैं 88,200 रुपे का योग दोनों ही राशी स्थम्भों में लिख दिया जाएगा अब सवाल यहां यह है कि 88,200 नाम में लिखना तो उचित क्यूंकि वहां का योग भी 88,200 ही है परन्तु क्रेडिट में यह योग 64,800 ही है तो आपको यह देखना है कि 88,200 नाम मतलब डेबिट मतलब बढ़ोत्री हुई और 64,800 रुपे आपके नगत का भुखतान हुआ अब इन दोनों को घटाने के बाद जो आप पाएंगे वह है रोकड का शेश और इस शेश को क्रेडिट में लिखने के बाद ही यह जमा राशी का स्थम्ब 88,200 बन पाता है आम तोर पे रोकड भाई एक महीने में एक बार बनाई जाती है और यह शेश उस महीने की आखरी तिथी को निकाला जाता है जिस प्रकार इस उधारण में रोकड का शेश 23,400 रुपे पाया गया और उसकी तिथी है 30 नवंबर अब एक दिसंबर को जब हम अलग से नई रोकड भाई बनाते हैं तो वह रोकड भाई 23,400 रुपे से एक दिसंबर को शुरू करी जाती है कुछ इस तरह और यह हमने सीखा एक स्थंबिये रोकड भाई को बनाना अब हम द्विस्थंबिये रोकड भाई के उपर चलते हैं जैसे कि आप सभी जानते हैं हर व्यवसाई में सिरफ नगत के लेंदेन से काम नहीं चलता आजकल बैंक के लेंदेन शायद नगत से ज्यादा होते हैं तो एक व्यपारी को चाहिए कि उसकी बही खातों में बैंक और नगत दोनों का एक साथ ही अभी लेखन किया जाए तो इसी समस्या का समधान द्विस्थंबिये रोकड भाई है तो चलिए देखते हैं द्विस्थंबिये रोकड भाई कैसे दिखती हैं देखिए द्विस्थंबिये रोकड भाई के दो पक्ष हैं नाम जमा डेबिट क्रेडिट तिथी विवरन प्रिष्ट संक्या अब राशी के स्थंबों में दो स्थंब बनाए गए हैं एक रोकड दूसरा बैंक डेबिट साइड में राशी के दो स्थंब हैं रोकड मतलब कैश का आना और बैंक बैंक में पैसे आना राशी को दो तरीके से लिया जा सकता है या तो नगद में या बैंक में और इसी तरीके से आपकी जमा पक्ष में तिथी विवरण प्रिष्ट संख्या रोकड व बैंक मतलब पैसे का जाना भी नगद में भी हो सकता है और बैंक से भी हो सकता है तो इस दिविस्तंबिय रोकड वही में आप देखेंगे कि कभी भुकतान कैश में होगा और कभी बैंक में और कभी पैसो का आना कैश में होगा और कभी बैंक में तो चलिए इसे एक उधारन के रूप में समझते हैं उधारन आपकी स्क्रीन पर है दो हजार पाँच एक सितंबर को बैंक में शेश राशी 42,000 और रोकड में शेश राशी 15,000 हमने पिछली रोकड भही को बनाते हुए यह चर्चा कर ली थी कि रोकड भही पिछले महीने की आखरी तारिक के बचे हुए शेश से शुरू की जाती है तो इस उधारण में आपको पहले से ही बैंक और रोकड के शेश प्रदान किये गए हैं और बैंक और रोकड दोनों ही हमारी परिसंपत्तियां है असेट है और असेट की शुरुवात सदा ही डेबिट से हुई है नाम तो हमने नाम पक्ष में सबसे पहले रोकड और बैंक दोनों के ही शेश को लिख दिया है अब प्रश्न को करने का सिरफ और सिरफ एक ही दृष्टि कोण है कि नगत की प्राप्ति या बैंक में पैसो की प्राप्ति डेबिट सैड पे लिखी जाएगी और भुकतान भले ही वो रोकड से हुआ हो या बैंक से हुआ हो वह है क्रेडिट सैड मतलब जमा पक्ष में लिखा जाएगा तो चलिए आगे बढ़ते हैं चार सितंबर को चेक द्वारा माल का क्रेड चार सितंबर को माल खरीदा गया मतलब पैसे का जाना लेकिन पैसे को जाने के लिए आपने चेक का साधन लिया जो पैसे का जाना है वह है रोकड से नहीं कैश से नहीं बैंक से हो रहा है और हम यह पहले भी जान चुके हैं कि कैश या बैंक में कटौती जमा पक्ष से होगी क्रेडिट साइड से होगी देखिए चार सितंबर क्रे बारह हजार रुबे ठीक अब आगे बढ़ते हैं आठ सितंबर नगत धन राशी पर माल का विक्रे माल का विक्रे मतलब नगत का आना चेक नहीं नगत का आना मतलब डेबिट साइड आठ सितंबर रोकड की राशी स्थंब में लिखना और इससे पहले जो भुकतान किया गया था वो चेक से किया गया था इसलिए उसको बैंक के स्थंब में लिखा गया था और इस बार यह रोकड के स्थंब में लिखा गया है तो विध्यारतियों को यहां ध्यान देना चाहिए कि भुकतान हुआ, रोकड से हुआ या बैंक से हुआ, नगत की प्राप्ति हुई, रोकड में हुई या बैंक में हुई, तो चलिए और उधारण लेके इसको और स्पष्ट करते हैं, 13 सितंबर, चेक द्वारा मशीन खरीदी, मशीन का खरीदना अर्थात भुकतान, पैसे का जाना, और जब कभी प्रश्ण आपको यह नहीं बताए, कि पैसे का जाना रोकड से हुआ या बैंक से, तो हम यह मान के चलेंगे कि भुकतान रोकड से किया गया है, 13 सितंबर, चेक द्वारा मशीन खरीदी, मशीन का खरीदना मतलब भुकतान करना, और चेक द्वारा मशीन की खरीदारी करी गई है, चेक द्वारा मशीन की खरीदारी अल्थात, जो भी भुकतान हुआ, वह बैंक से हुआ, मतलब क्रेडिट साइड से हुआ, मशीन 13 सितंबर को खरी दी गई और आप देख सकते हैं राशी स्थंब में हमने बैंक में से भोकतान किया ना के रोकड में से अब अगली तारीक 16 सितंबर 16 सितंबर को हम देखते हैं माल बेचने पर चेक की प्राप्ती हुई 4500 रुपे और चेक उसी दिन बैंक में जमा कराया माल बेचने पर पैसे का आना हुआ और चेक द्वारा आना हुआ और चेक उसी दिन बैंक में जमा करा दिया गया चेक अगर आप उसी दिन बैंक में जमा करा देते हैं तो 16 सितंबर को बैंक में धनराशी जमा हुई अब यहां सवाल उठता है अगर चेक उसी दिन बैंक में जमा ना कराया जाए तो देखिए जब तक चेक बैंक में जमा ना हो जाए तब तक चेक रोकड भी नहीं और बैंक भी नहीं वह रोज नामचे में लिखा जाएगा रोकड बही में नहीं अगर इस प्रविष्टी में यहां यह नहीं कहा जाता कि चेक को उसी दिन बैंक में जमा कराया गया तो सबसे पहले आप यह जाचिये कि क्या आगे आने वाली तारीखों में हमने वह चेक जमा कराया अगर उत्तर है हाँ तो इसका मतलब यह हुआ कि इस दिन जिस दिन चेक मिला उस दिन चेक आपने अपने पास रखा और अगर जवाब यह है कि चेक उसी दिन जमा हो गया है य इसका मतलब चेक उसी दिन जमा हुआ तो आप उसको सीधा बैंक में लिख सकते हैं चलिए आगे बढ़ते हैं 17 सितंबर को नगत पर माल खरीदा अब यहां पर किसी का नाम कोई माइने नहीं रखता आपने माल खरीदा जब आपने माल खरीदा तो नगत में भुक्तान किया तो विध्यारतियों किसी भी तरीके की रोकडबही इसी तरीके से बनाई जाती है चाहे वो एक स्तंबिय हो या द्विस्तंबिय है पैसे का आना डेबिट साइड पे लिखा जाता है और पैसे का जाना क्रेडिट साइड पे है और इसी तरह आपकी रोकडबही समाप्त होती आगे की जानकारी के लिए हम अगले सत्र में मिलेंगे तब तक के लिए धन्यवाद झालाी के लिए दुछ।